नमस्कार, मैं हूं sandeep chaudhary. आज से दो दिन बाद यानी कि तीन दिसंबर को पांच राज्यों में जो विधानसभा चुनाव हुए हैं उनकी वोटिंग होगी, मतलब काउंटिंग वोटिंग की मतगणना होगी, नतीजे आएंगे। राजनीतिक दलों की धड़कनें बढ़ी हुई हैं, सत्ता सबको चाहिए, राजनीति का मूल मंत्र ही सत्ता हासिल करना हो गया है। और एक दिन पहले जो exit poll आए उन्होंने इन धड़कनों को और ज्यादा ही बढ़ा दिया है। और आप में, मुझ में, आम आदमी में अब जबरदस्त उत्सुकता है, कयासबाजी चल रही है, बहसें हो रही हैं, क्योंकि ऐसा अमूमन होता नहीं है। exit poll जो आंकड़े दिखाते हैं, देखिए एग्जैक्ट पोल तो होते नहीं है, जो वो कहते हैं वैसे ही नतीजे हमेशा नहीं आते, लेकिन एक ट्रेंड, एक इशारा, एक दिशा अमूमन पकड़ लेते हैं exit poll. सीटों का अंतर अलग हो जाता है, लेकिन किस दिशा में कौन सा राज्य जा रहा है यह बता दिया जाता है। लेकिन कल जो हुआ उसने असमंजस, कंफ्यूजन और बढ़ा दी। आशंकाओं का बाजार भी जोर पकड़ने लगा। और ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि Chhattisgarh की बात करें तो Chhattisgarh में कहा तो यह जा रहा है कि भाई exit poll जो कह रहे हैं Congress बढ़त में है, लेकिन अटक झटक रही है वहां पर बहुमत पाने को Congress अभी, BJP पीछे है, आ भी सकती है बहुमत में, लेकिन ज्यादा चांसेस वो Congress के हैं। तेलंगाना में तमाम जो exit poll वो एक दिशा पकड़ते जरूर दिखे कि यहां पर केसीआर एमजीआर नहीं कर पाएंगे, लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे और BJP के बजाय Congress यहां पर सत्ता पर काबिज होती दिख रही है, वो Congress जिसने तेलंगाना बनाया। लेकिन Madhya Pradesh, देश का दिल Madhya Pradesh, और उनकी टैगलाइन है एमपी गजब है, एमपी अजब है। तो जो exit poll आए वो अजब भी थे और गजब भी। दो exit poll ने तो दो तिहाई बहुमत दे दी, और किसे दी? BJP को।
चुनाव से पहले तमाम जगह और ABP NEWS पर भी जितनी चर्चाएं हुई उसमें लगता यह था कि भाई Congress वहां पर सत्ता पर काबिज होगी। जो सत्ता हथिया ली गई थी, चुरा ली गई थी, 2018 में भी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी Congress बनी थी, इस बार ऐसा नहीं होने वाला है। लेकिन दो एग्जिट पोल्स ने दो तिहाई बहुमत BJP को दे दी। सात मंत्रियों को, सात सांसदों को, जिनमें तीन मंत्री थे, BJP ने उतार दिया मैदान में। शिवराज सिंह चौहान का चेहरा पेश नहीं किया तो भी 160 तक का आंकड़ा 230 में से। और कुछ चैनलों ने Congress को बढ़त दिखाई तो सर थोड़ा चकराने लगा। और सर चकरा ही रहा था कि Rajasthan में ऊंट की सवारी भी करनी पड़ गई सभी को। हिचकोले वाले exit poll सामने आए, टू क्लोज टू कॉल, जहां BJP को बढ़त मिलती दिख रही थी कि भाई BJP आगे है। यह एक जनरल ओपिनियन था पिछले कुछ हफ्तों महीनों का, वहां Congress बढ़त में दिखी, लेकिन बहुमत के आंकड़े को बस छू मात्र पा रही थी। तो ऐसे में जरूरी हो जाता है exit poll, वो अपने आप में एक साइंस है, वो उनकी एक्सपर्टीज का एरिया है जो पोलस्टर्स हैं, पर जो देश के वरिष्ठ पत्रकार हैं, आज हमने सोचा कि उनको बुलाया जाए। लगातार था लेते आए हैं, असीम तजर्बा भी है, तो वो क्या कहते हैं इन एग्जिट पोल्स के बारे में भी और उनका खुद का आकलन क्या है। तो आज मेरे साथ विजय त्रिवेदी वरिष्ठ पत्रकार हैं, दबंग दिबांग वो चर्चा में जुड़ चुके हैं, अभय दुबे जाने माने राजनीतिक विश्लेषक हैं, स्मिता प्रकाश किसी परिचय की मोहताज नहीं है, एएनआई की मुखिया हैं, उनकी संपादक हैं, और वरिष्ठ पत्रकार अभिज्ञान प्रकाश भी इस चर्चा में जुड़ चुके हैं। और यहां पर मैं आपको बता दूं, ये 200 साल से ज्यादा का तजुर्बा है पत्रकारिता का, इसमें सबसे कम मुझे है, सबसे नादान दरअसल अज्ञानी मैं ही हूं, मेरे 25 साल पूरे हो चुके हैं, तो आप गणित लगा लीजिए, 200 साल से ऊपर का ये तजुर्बा है। तो सीधे सीधे शुरू कर रहे हैं और शुरू करता हूं Chhattisgarh से। 90 सीटें थी, पिछली बार तीन चौथाई बहुमत लेकर सरकार बनाई थी Congress ने, पंद्रह पर सिमट गई थी BJP. तो हमारा ABP News C Voter का सर्वे कहता है कि सैंतालीस लेगी Congress, छियालीस बहुमत का आंकड़ा है, बयालीस लेगी BJP. टाइम्स नाउ ईटीजी कहता है बावन BJP, छत्तीस Congress. टीवी नाइन पोलस्ट्रैट कहता है चालीस BJP, पैंतालीस Congress. रिपब्लिक मेट्रीज कहता है अड़तीस BJP, अड़तालीस Congress. India Today Axis My India कहता है पैंतीस BJP, इक्यावन Congress. न्यूज 24 टुडेज चाणक्य कहता है तैंतीस BJP, सत्तावन Congress. पोल ऑफ पोल्स चालीस BJP, सैतालीस Congress. Congress की सरकार बनती दिख रही है। अब है आपका आकलन।
मैंने तो आपको अपना आकलन भिजवाया था, तो मुझे लगता है अगर अगर आप सब हर एक चीज के बारे में पूछना चाहेंगे तो मुझे व्हाट्सएप खोल के देखना पड़ेगा कि वो आकलन है कहाँ।
हाँ। हाँ, अभी आप इस आकलन से कितने मुतमईन हैं कि Congress की सरकार बन रही है?
देखिए, जहाँ तक छत Congress Chhattisgarh में आगे है और सरकार बना सकती है, लेकिन वो कितनी आगे है, कितनी सरकार बनाएगी, ये भविष्यवाणी तो मैं करने की स्थिति में नहीं हूँ। आपने कुछ दिखाया भी है, देखिए ये।
हाँ, पचपन आप कह रहे हैं Congress,
हाँ जी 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 हाँ, तो मैंने उन्हें सरकार बनाने से कुछ ज़्यादा ही नंबर दिए हैं ताकि उनकी एक स्थायी सरकार बने।
वजह
लेकिन वजह, वजह क्योंकि मुझे लगता है ये,
exit poll कह रहे हैं अटका हुआ थोड़ी सी आगे है, आप क्लियर एक कंफर्टेबल majority दे रहे हैं Congress को, क्यों?
हाँ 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 जी जी जी, लेकिन मेरे ये मैंने आंकड़े जरूर दिए हैं, लेकिन मैं एक और बात कहना चाहता हूं जो हो सकता है इससे आपको थोड़ी अलग लगे। Chhattisgarh में Chhattisgarh में सरकार भूपेश बघेल की कैसी चली, ये मीडिया के जरिए जिस तरह का एक आ, जिस तरह की एक छवि दिल्ली में बनी थी, मतलब जो है, है?
हम्म
अगर आप Chhattisgarh के पत्रकारों से बातचीत करें जो वहां पे हैं, तो वो इस छवि से सहमत नहीं है।
हम्म हम्म
उनका मानना है कि भूपेश बघेल की सर, सरकार के खिलाफ खासी एंटी इनकम्बेंसी वहां पर थी और उसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी, और साथ में वो ये भी कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने वहां पर अच्छा चुनाव नहीं लड़ा।
हम्म हम्म
अब भारतीय जनता पार्टी अगर ज़्यादा नियोजित तरीके से, ज़्यादा फोकस तरीके से चुनाव, जी हाँ, चुनाव लड़ती तो वो Chhattisgarh में चुनाव आसानी से जीत सकती थी।
वो तो कुंभकर्णीय निंद्रा में थी,
तो चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने ठीक से चुनाव नहीं लड़ा और अपनी शक्तियों का सही इस्तेमाल नहीं किया, जो भाजपा के लिए एक अनोखी बात है। भाजपा तो इसलिए जानी जाती है कि भाई वो हर जगह बहुत जम के चुनाव लड़ती है, लेकिन Chhattisgarh में उसने ऐसा नहीं किया, इसलिए मैं Congress, हाँ, Congress को दे रहा हूं।
इसलिए एडवांटेज आप Congress दे रहे हैं। विजय, आपका आकलन?
मुझे लगता है कि Congress की सरकार वहाँ पर रिपीट होगी।
हम्म
एक तो जो उनकी योजनाएं थी, और पाँच साल भी भूपेश बघेल ने ये तय किया कि वही नेता हैं Chhattisgarh के, Congress के नहीं, वो Congress के बजाय Chhattisgarh के लीडर हो गए।
हम्म हम्म
और जो स्लोगन उन्होंने दिया, छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, उसका भी एक बड़ा खेल हुआ और उनकी जो योजनाएं थी वो तो बड़ा काम किया ही। और डॉक्टर रमन सिंह जो पिछले तीन बार के मुख्यमंत्री थे, जब वो हार गई सरकार में भारतीय जनता पार्टी और पंद्रह सीटों पर पहुंच गई, तो उसके बाद वो शायद निर्वासन के या संन्यास के मुद्रा में चले गए और उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी भी चली गई और उनको लगा कि अभी इस स्टेट को वापस रिकवर करना मुश्किल काम होगा। लेकिन स्टेट यूनिट पिछले दो साल से, जिनके संपर्क में मैं रहता हूं नॉर्मली, वो पिछले एक साल से कह रहे थे कि हमारी स्थिति बेहतर हुई है, लेकिन सेंट्रल लीडरशिप शायद उस बात को उस तरह से असेस नहीं कर रही थी।
पर गत इतनी बुरी हो गई थी कि 15 से और 45 तक आना, वो सफर बहुत लंबा था, मुश्किल भरा था, उसको थोड़ा बहुत पूरा कर पाई, पूरी तरह से वहां तक नहीं पहुंच पाई।
बहुत मुश्किल थी, नहीं कर पाए, नहीं पहुंच पाए।
स्मिता, आपका आकलन?
Uh, मैं इससे सहमत हूँ कि BJP ने वहां पर uh, Chhattisgarh में uh, उनका कैंपेन ठीक नहीं था। uh, किसी भी राज्य में आप, अगर आप देखें तो BJP ऐसे पैरालिसिस के मोड में कहीं नहीं थी। सिर्फ Chhattisgarh में है कि पांच साल में उन्होंने एक फ्री रेन दे दिया था भूपेश जी को, और भूपेश जी जो थे उन एक अंडर करंट जरूर था आ, आ, उनके खिलाफ, लेकिन एक रिबेलियन नहीं था ना उनकी पार्टी में और ना BJP की तरफ से कोई ऑपोजिशन, खास ऑपोजिशन दिखाई दिया। और भूपेश बघेल ने एक वो जो सॉफ्ट हिंदुत्व का जो कार्ड खेला, खेला है, मैं एक तो मैं उस टर्म से सहमत नहीं हूं सॉफ्ट हिंदुत्व। उन्होंने जो रामायण यात्रा, उन्होंने हर जगह जो राम आइडल्स लगाए थे, जो टेम्पल्स बनाए हैं, उस सब से उन्होंने एक अलग किस्म का एक एडमिनिस्ट्रेशन दिया, एक अलग किस्म का उन्होंने एक एजेंडा तय किया है। वो Congress के जो, जिस तरह Congress कर्नाटका में या Congress पहले पंजाब में और उसके पहले, उससे पहले बाकी राज्यों में जिस तरह गवर्न कर रही थी, उस किस्म का एडमिनिस्ट्रेशन दिया नहीं। उनकी, उनके, उनका सारा प्रोग्राम जो था, चाहे ट्राइबल्स के प्रति हो या फिर एग्रीकल्चर का उनका जो आ, था वो एजेंडा था, it was all different compare to compare to what the other Congress governments have done.
proactive दिखे, सक्रिय एक मुख्यमंत्री, और आइडेंटिटी पॉलिटिक्स भी की क्या आप?
और वो एक अलग से वो चल रहे थे।
जो जैसे प्रधानमंत्री मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे, गुजराती अस्मिता की बात करते थे, और यहां पर छत्तीसगढ़िया सबसे बढ़िया, वो आइडेंटिटी पॉलिटिक्स भी काम करी क्या?
आइडेंटिटी पॉलिटिक्स उन्होंने पहली बार Chhattisgarh में हमें देखने को मिला, because जब रमन सिंह की सरकार थी तब तो हमने देखा नहीं था।
हम्म।
और जिस तरह रमन सिंह जी को साइडलाइन कर दिया गया था और चार साल BJP was nowhere on the scene, तो आइडेंटिटी करने की जरूरत नहीं थी, लेकिन भूपेश जी ने किया।
वहां पर किया and he brought about that identity politics. तो अगर उनकी सरकार रियली अगर वहां गिरती थी, I will be amazed कि अगर BJP की सरकार Chhattisgarh में आ जाती है तो I will be surprised.
कितना कितना आंकड़ा छू लेगी Congress? Smita, Congress कितना छू लेगी? Can you give me a figure?
हाँ, मैं नंबर के नंबर गेम में नहीं पढ़ती हूँ संदीप जी, तो मैं नंबर तो दूंगी नहीं, बट uh, इतना मेरा experience जरूर है कि मैं नंबर्स नहीं देती।
<laughs> पर majority
<laughs>
ठीक है, पर Congress को majority.
देखिए, I see, I really don't believe कि uh, जिस तरह बाकी लोग जो कह रहे हैं, सॉरी सॉरी।
दिबांग आज थोड़ी एक सेकंड स्मिता, हाँ हाँ वो ठीक है, अब थोड़ी आपकी दबंगई की जरूरत है।
देखिए, इसमें
आकलन क्या है आपका? ये चालीस सैतालीस, मदर ऑफ ऑल पोल्स, सैतालीस Congress को, Congress की सरकार बनते हुए,
जी हाँ, आपको मैंने देखा, आपकी जो गुगली आई वो मैंने देखी और उसको गेंद को मैंने भली भांति परखते हुए बहुत अच्छा काम किया, जो एक चैनल से जुड़ा हुआ व्यक्ति है उसको करनी चाहिए। मेरा आंकड़ा वही है जो चैनल का आंकड़ा है। तो मुझे जब फ़ोन आया तो मैंने कहा कि जो आंकड़ा है उसमें से बीच का जो मार्क है वो ले लो, वो मेरा मार्क है।
मतलब बयालीस और सैतालीस।
बयालीस और सैंतालीस वो मेरा मार्क है। मेरे ख्याल से चैनल की तरफ रहते हुए मुझे वो करना भी ठीक चाहिए था, चैनल को ये बात पसंद आएगी।
हाँ हाँ
पर देखिए, एक अगर आप बात देखें कि ये इस आंकड़े में इसके समर्थन में जो बातें हैं वो तो अब सब आई गई हैं, इसके विरोध में जो बातें हैं मेरे ख्याल से वो देखें, वो एक तरह से नई बात होगी।
हम्म हम्म
एक तो ये कहा जा रहा है कि क्षेत्रीय दल, और कम से कम चार क्षेत्रीय दल वहाँ बहुत मजबूती से लड़ रहे हैं।
हम्म
ये कहा जा रहा है कि जो टिकट बांटे गए और ख़ास तौर पर जोगी Congress के जो टिकट बांटे गए वो पार्टी विशेष ने बांटे, यानी BJP के कहने पर उसी तरह से कैंडिडेट वहाँ उतारे गए।
हम्म
बागी जो उम्मीदवार हैं वो भी बहुत ज़्यादा असर करने वाले हैं। ट्राइबल क्षेत्र में हम खुद बात कर रहे थे, मुख्यमंत्री थे, उन्होंने खुद कहा कि ट्राइबल क्षेत्र में हम इतनी बार जीत चुके हैं, इतनी ज़्यादा इनकम्बेंसी है, और जो, जो हमारे exit poll आए उसमें भी वो आंकड़ा बिल्कुल साफ दिखाई देता है। सतनामी बाहुल क्षेत्र है, वहाँ भी इनको वोट, तो बहुत सारे इस तरह के चीज़ें रहीं जो बहुत डिटेल वाली रहीं, यानी आप कितना खर्च कर रहे हैं, जो आंकड़ा BJP का आ रहा है वो बहुत ज़्यादा आ, आ रहा है।
घेरने की भी पूरी कोशिश की BJP ने, पर डटे रहे। भूपेश बघेल ने पूरा चुनाव अपने इर्द गिर्द घुमा दिया।
जी मैं वो, जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं वो आराम से इजीली क्या चल सकता था, बाकी सब कह रहे हैं, मैं वो आ, बातें ला रहा हूं जो आ, अगर भूपेश बघेल नहीं कर पाते हैं तो जो बातें, जिन बातों को कहा जाएगा वो भी आनी चाहिए आपके कार्यक्रम में।
हम्म हम्म हम्म
अभय जी ने जो कहा मैं उससे सहमत हूँ, आप जो कह रहे थे उससे भी सहमत हूँ, स्मिता कह रही थी।
हम्म
मैं ये कह रहा हूँ कि एक तरीके से जो पैसा खर्च हुआ, जिस तरह से पैसे का इस्तेमाल हुआ वहाँ पर, उसमें Congress कहीं ज़्यादा पिछड़ी रही BJP के मुकाबले।
हम्म
जो ये आखिर में जो कोशिश हुई ऐप की, उसकी भाई महादेव ऐप की, उसका कोई कोई असर नहीं, उसका दिल्ली के जो समाचार पत्रों में, मीडिया हाउसेस में उसकी उछाल रही। बाकी जो लड़ाई हुई, जो जिस तरह से ज़मीन पर लड़ी गई, वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण हुआ। और अगर कहीं कुछ फेरबदल होती है, हम मेरे आंकड़े में, जो हमारे चैनल का भी <laughs> आंकड़ा है, तो उसमें क्षेत्रीय दल, छोटे दल, यानी गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने तो समाजवादी पार्टी के साथ गठजोड़ी किया, योगी जी की टिकट बांटे BJP वालों ने, ये देखते हुए कि कहाँ पर कास्ट समीकरण ठीक बैठते हैं, किसको देने हैं।
तो अभी अगली दो रातें भूपेश बघेल आराम से नहीं सो पाएंगे।
हाँ, कोई नहीं से पा, सो पाएंगे, पर हमारे लिए अच्छी बात है। <laughs> जितने भी, जो मैंने आज सुबह भी कहा कि जितने भी जो exit poll हैं वो साफ कह रहे हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं है, साफ कह रहे हैं कि तीन तारीख को आइए और ABP NEWS देखिए, सबसे पहले नतीजे यहीं मिलेंगे। अपना प्रोमो भी कर दिया मैंने।
बहुत बढ़िया। अभिज्ञान प्रकाश, आपका आकलन क्या कहता है? आप इत्तेफाक रखते हैं जो पोलस्टर्स कह रहे हैं या आपका आकलन कुछ अलायदा है?
मैं आ, मेरा थोड़ा सा डिसएडवांटेज है because पिछले सत्रह अठारह दिन से मैं यहाँ नहीं था, कल रात को इंग्लैंड से लौटा हूँ। उससे पहले मैं जितना फॉलो कर रहा था और अभी सबकी बातें सुन के what Smita Prakash said makes a lot of sense, और उसका सारांश मुझे ये समझ में आया कि परसेप्शनल पॉलिटिक्स में, which holds a very large portion in strategies when you make for political parties, तो परसेप्शनल पॉलिटिक्स में रमन सिंह को फेड अवे करने के बाद एक तरह से आपने भूपेश बघेल की स्पेस बना लगातार बनने दी भारतीय जनता पार्टी ने, और अंततः अगर वो जीतते हैं ये चुनाव, जो कि उनको मेरे हिसाब से जीतना चाहिए ये चुनाव, तो इस एक पॉइंट का उनको बहुत लाभ मिलेगा, क्योंकि BJP एज it contests, जैसे कि वो बाकी जगह चुनाव लड़ती है, उस विगर से उन्होंने Chhattisgarh में चुनाव नहीं लड़ा और एक तरह से वो उस धारणा से खुद बह गए कि हाँ हमारा मौका ये नहीं है, भूपेश बघेल वापस रिपीट कर रहे हैं। So I thought what Smita said made a lot of sense to me right now.
और यहाँ पर जब मैं पांच दिग्गजों को कटघरे में खड़ा कर सकता हूं तो मैं अपना आकलन भी दे देता हूं, और वो जो C Voter, ABP News C Voter का आकलन है उससे थोड़ा अलग है। मेरा ये मानना है कि Chhattisgarh में BJP दरअसल लड़ी ही नहीं, वो लड़ाई में उतरी 20 दिन 25 दिन पहले।
एक साल तक उनको यह नहीं पता लगा कि नंद कुमार साई उनके एक वरिष्ठ नेता वो Congress के खेमे में जाकर पहुंच गए और हेडक्वार्टर्स में किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। तो लास्ट के 15-20 दिनों में जोर लगाकर, और प्रधानमंत्री भी गए, गृह मंत्री गए, 20 दिन में मेरा यह मानना है कि चुनाव बदलता नहीं है। तो मेरा आकलन यह कहता है कि दिक्कतें बहुत थी, बहुत सवाल उठे रमन सिंह को लेकर नहीं, भूपेश बघेल को लेकर, लेकिन उन बातों पर उनकी घेराबंदी करने में कहीं काफी देरी कर दी BJP ने। तो 50 से 55 मुझे लगता है आसानी से भूपेश बघेल ले जाएंगे, BJP 30-32, ज्यादा से ज्यादा 35। अब Madhya Pradesh की बात, जिसको
ये तो आपने मेरा जैसा मेरा जैसा आपका आकलन हुआ ना।
मिले सुर मेरा तुम्हारा। अब Madhya Pradesh जिसको लेकर बवाल मचा हुआ है, वीडियोस भी वायरल हो रहे हैं कि भाई इतनी सीटें कैसे दे दी, are you very sure, pollster से पूछा जा रहा है। तो हमारा आकलन क्या कहता है? ABP C Voter 230 में से BJP को 100, Congress को 125, यानी कि Congress की सरकार बनती दिख रही है। 116 बहुमत का आंकड़ा है। Times Now ETG BJP 111, Congress 117, TV nine Polstrat 111 BJP, 116 Congress. ये तो तीन Congress की सरकार बनाते हुए दिख रहे हैं। हम कह रहे हैं सीधी बन रही है, दो बस बन जाएगी लगभग। लेकिन रिपब्लिक कह रहा है 124 BJP, 102 Congress. India Today My Axis India 150, 160 तक भी छू सकती है BJP, 80 Congress, triple digit में भी नहीं आएगी। 114 सीटें आई थी Congress की पिछली दफा। न्यूज 24 टुडेज चाणक्य 151 और Congress महज 74। तो पोल ऑफ पोल्स में यह आंकड़ा 125 BJP और Congress 102। और तमाम चर्चाएं जो हमने आज तक की थी, सब चैनलों की बात कर रहा हूं मैं, उसमें Congress की बढ़त और BJP कैचअप गेम खेलती दिख रही है। तस्वीर उससे बिल्कुल अलग, कंफ्यूजन का आलम हाय है। आपका आकलन क्या कहता है अभय दुबे?
देखिए, लग, मेरी लगातार ये धारणा रही है और जितने लोगों से मैंने बातचीत की, जो चर्चाएं हुई, उससे उस धारणा की तस्दीक भी लगातार होती रही कि Madhya Pradesh में लोग आमतौर पर एक परिवर्तन की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी 18 साल से लगातार सत्ता में है, एक ही व्यक्ति मुख्यमंत्री है, और इसलिए और Congress कई Congress की जो मुहिम थी उसमें एक खास तरह की चमक भी थी, उत्साह भी था। आपको याद होगा यशवंत जी ने भी एक बार कहा था कि Congress का कार्यकर्ता अधिक उत्साहित है भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के मुकाबले।
हम्म।
तो इसलिए मैंने Congress को एक पूर्ण बहुमत दिया है, 116 में बहुमत होता है, मैं मानता हूं उससे उन्हें ज़्यादा ही सीटें मिलेंगी कुछ, और भारतीय जनता पार्टी वहां तक नहीं पहुंच पाएगी। ये तो ये तर्क है जो दिया जा रहा है। लेकिन बहुत सारे मेरे मित्रों, मैं जो एक्सिस इंडिया ने दिया है 150-60 में उसकी तरफ नहीं जा रहा हूं, उसका तो आ, तीन तीन तारीख को पता चलेगा कि वो कि वो धराशायी होते हैं या उनके मस्तक पे ताज रखा जाता है, ये तब मालूम पड़ेगा।
हाँ, टुडेज चाणक्य ने भी, हाँ।
लेकिन मैं और भी जो हमारे मित्र हैं नज़दीक, मैं उन सबसे जब मैंने आज दिन में बातचीत की तो बहुत से लोगों का मानना है कि भारतीय जनता पार्टी आखिरी वक्त में वहाँ पर शायद डेढ़ या दो फीसदी वोटों से कुछ आगे चली गई है। यानी भारत Madhya Pradesh में चुनाव भाजपा जीत भी सकती है लेकिन चुनाव फंस भी सकता है, ऐसी उन लोगों की धारणा थी।
स्मिता प्रकाश, आपको चौंकाया exit poll के इन नतीजों ने? खास मैं Madhya Pradesh की बात कर रहा हूं। एक तरफ 150 160 का आंकड़ा BJP छूते हुए, दूसरी तरफ कुछ कह रहे हैं, तीन पोलस्टर्स कह रहे हैं नहीं Congress की सरकार बन जाएगी।
देखिए, अगर Madhya Pradesh में Congress जीतती है तो श्रेय जाएगा कमलनाथ जी को, और अगर हारती है तो उसकी जिम्मेदारी भी कमलनाथ जी की ही रहेगी, क्योंकि उन्होंने एक प्रेसिडेंशियल स्टाइल कैंपेन को फ्रंट किया था। उन्होंने यहां तक कह दिया कि इंडिया अलायंस की रैली तक नहीं चाहिए Madhya Pradesh में। पूरी तौर से उन्होंने पूरी जिम्मेदारी ली कि ये this election is my election. और अगर वो नहीं ला पाते नंबर, और जिस तरह वो दिखा रहे हैं, अगर आप 111, 117, 111, 116 ऐसे अगर नंबर आते हैं तो फिर वही हाल होगा जो पिछले इलेक्शन में हुआ। ये जो 4-5 सीटों का जो झमेला पड़ता है ना Madhya Pradesh में, वो BJP साफ जानती है कि इसको कैसे बाजी अपनी तरफ ले लें। तो यही हाल होगा Chhattisgarh में भी, वो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स हो जाएगा। सिंहदेव जो हैं वो आ, उनका गेम क्या रहेगा वो पता नहीं Chhattisgarh में। और यहां पर भी अगर 4-5 सीटों का सिर्फ फर्क रहेगा तो फिर आप समझ लीजिए कि that it is going to be the BJP way, अगर ये ये जो नेक टू नेक रेस दिखा रहे हैं।
So we are living in interesting times.
और I am surprised because सारे मीडिया वाले कह रहे थे कि एंटी इनकम्बेंसी है मामा जी के खिलाफ, शिवराज चौहान के खिलाफ, लेकिन I think BJP strategy कि चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट नहीं दिखा रहे थे, ये उनके फायदे में गया। अगर ये अगर हम देखें तो, तो क्योंकि वो जो एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर था वो निगेट हो गया। क्यों? क्योंकि अगर आप नहीं कहते कि ये चीफ मिनिस्टर बनने वाले हैं तो वो जो सारे वर्टिकल्स बन रहे थे ना, वो अलग-अलग दिशाओं में नहीं गए, वो एक ही दिशा में गए सारे BJP के, कि हाईकमांड ने तो कहा नहीं है, तो चाहे विजय वर्गीय जी हो चाहे बाकी लोग हो, वो कहे कि हमको भी we also have a chance, तो सब काम कर रहे थे।
आपकी राय क्या है? एक हवा एक हवा बह रही है Smita, तो मतलब BJP की लहर जो दो पोलस्टर कह रहे हैं वो आप देख रही हैं, या ये कांटे की टक्कर है, टू क्लोज टू कॉल होने वाला है?
It looks like it's too close to call. और ये हर Madhya Pradesh में ये खासियत है कि वो जो सबका जो वोट शेयर रहता है ना, वो थोड़ा बहुत एक जैसा ही रहता है, बस वो कन्वर्ट कैसे होता है सीट्स में, that is the game in Madhya Pradesh.
आपका आकलन विजय? और यहां पर देखिए, अभी जब स्मिता ने कहा कि एंटी इनकम्बेंसी की कार्ड ढूंढ ली, शिवराज का चेहरा नहीं दिखाया गया, पर शिवराज और लाडली बहन योजना, महिला फैक्टर, क्या ये वो कहते हैं ना अपसेटिंग द एप्पल कार्ट, कि खेल बदल दिया, कुछ ऐसा भी दिखता है क्या?
देखिए, एक तो बड़ा फैक्टर है लाडली बहन, लेकिन स्मिता जी जो हैं वो डेली ट्रैकर जो होता है ना, उस संस्था को हेड करती हैं, तो वो भले ही आज थोड़ा सा रिजर्व होकर बात कर रही हैं, लेकिन वो तो हर दिन ट्रैक करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
उनकी लीडरशिप में वो संस्था जो है दिन भर अपने इलाके में रहती हैं, तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझती हैं।
हम्म
शिवराज जी को और Madhya Pradesh को समझने के लिए, जैसे स्मिता जी ने कहा ना कि वहाँ पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म में कमलनाथ जी ने इलेक्शन लड़ा, लेकिन इन पांचों राज्यों में आप पहली बात देखी कि जहां भारतीय जनता पार्टी की सेंट्रल लीडरशिप ने कहा कि एमपी के मन में मोदी और मोदी के मन में एमपी,
हम्म हम्म
वहां पर किसी और राज्य में इस तरह का इलेक्शन नहीं लड़ा गया कि प्रधानमंत्री के नाम पर सीधे सीधे से आप आ गए हो। तो वो एक बड़ा फैक्टर है कि उससे काम हुआ। और शिवराज जी को नहीं देकर मुझे लगता है वो फ़ायदा ही हुआ है कि उनकी एंटी इनकम्बेंसी रही हो, लेकिन शिवराज जी बहुत अनपॉपुलर हो ऐसा इस पूरे कैंपेन में नहीं दिखा। और लाडली बहन योजना
एंटी इनकम्बेंसी थी तो 160 सीटें तो नहीं देंगे कि जी वो सिर्फ एंटी इनकम्बेंसी काटने से 160, इससे तो ये लगता है शिवराज सिंह चौहान की लोकप्रियता कितनी जबरदस्त है।
नहीं देंगे, हाँ, कितना एंटी इनकम, लेकिन लाडली बहन योजना ज़्यादा थी और लाडली बहन योजना ने शिवराज जी को बहुत पॉपुलर बनाया और उस सरकार की एंटी इनकम्बेंसी को काट करने में भी मदद की है। लेकिन अब वो उनके सातों एमपीज ने क्या अलग-अलग क्षेत्रों में मदद की है, ये तो अब नतीजे जब आएंगे तब देखने में होगा। लेकिन
दिबांग, आप किस तरह से देखते हैं ये शिवराज सिंह चौहान की पर्सनल इक्विटी और आठ महीने पहले जो लाडली बहन योजना और ये तमाम जो जनकल्याणकारी नीतियां चलाई उसका जादू है, या ये दरअसल दूसरी तरफ का खेल है कि कांटे की टक्कर होगी, कहीं BJP पिछड़ ना जाए और इसमें चेहरा ना देना और मंत्रियों को उतार देना वो सब शामिल है?
जी, अंग्रेजी में एक कहावत है ना, हिंदी में भी ज़रूर कुछ ऐसी होगी कि save a penny for those who are out of step. तो मैं बाकी जो कह रहे हैं उनसे फिर एक अलग तरीके से तिरछा होके खड़ा होके इसको दिखाता हूँ आपको।
हाँ।
आ, तो जो लोग ये आंकड़ा बता रहे हैं डेढ़ सौ से ऊपर का, उनसे मैंने बात की कि भाई आप ये जो आंकड़ा बता रहे हैं ठीक है, इसकी वजह क्या है?
हाँ।
तो वो ये बचा, बता रहे हैं इसकी वजह संदीप कि महिलाओं ने जमकर वोट दिया शिवराज सिंह चौहान को, क्योंकि लाडली बहना योजना बहुत ज़्यादा मजबूत योजना रही।
हम्म हम्म
अब आप इसके इसका जो लबो लुबाब उनका जो मेन आर्ग्यूमेंट है वो यही है। अब आप इस मेन आर्ग्यूमेंट को अंदर खोल के देखें, यानी साढ़े पाँच करोड़ मतदाता हैं,
हम्म हम्म
सवा दो करोड़ महिला मतदाता हैं।
हम्म।
अब लाडली बहना योजना जो है वो एक करोड़ दस लाख बहनें उससे कवर होती हैं, वहाँ पर आधी रह जाती हैं। जो रह गई हैं वो जाहिर है बहुत ज़्यादा नाखुश हैं कि हम रह गए।
हम्म।
दूसरी बात, जो मिडिल क्लास की महिलाएं हैं वो बहुत ज़्यादा नाखुश हैं कि आप हमारा टैक्स पेयर का पैसा लेकर इन भाइयों को दे रहे हैं, इसका क्या मतलब है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तीसरी बात, लाडली बहना योजना में ही पैसे दिए जा रहे हैं, बाकी जो योजनाएं हैं उनके पैसे काटे गए हैं और यहाँ डाइवर्ट किए गए हैं।
हम्म।
अब उसमें विडोज़ को जो पेंशन मिलती थी वो है, जो ओल्ड लोगों को, बुज़ुर्गों को मिलती थी वो है, तो वो सारे सब नाराज़ बैठे हुए हैं। तो आप ये देखिए कि हम ये जो देखिए आंकड़ा कोई भी हो उसके पीछे वजह मजबूत होनी चाहिए, तो कम से कम आपकी बात टिकती है।
हम्म।
हम आपका जो आर्गुमेंट है एक तरीके से आ, सही शब्द नहीं मिला, पर उसकी हम बखिया उखेड़ रहे हैं कि आपकी योजना सही नहीं बैठ रही है।
हम्म। हम्म।
तो क्या कोई दूसरे कारण हो सकते हैं कि आपने दिया, वहां मैं नहीं जाना चाहता हूं।
तो यहां एज BJP को है, Congress को है?
मैं यहां पर साफ Congress को है, क्योंकि आप जो BJP की एज की वजह बता रहे हैं वो अपने आप में खरी नहीं उतर रही है।
हम्म। साफ Congress को एज है।
सारी महिलाओं को उसका फायदा नहीं हो रहा है।
तो कसौटी पर
सवा दो करोड़ महिलाएं वोटर हैं, वो
वो आपने बात कही, मतलब आपने कसौटी पर परखा, दिबांग की कसौटी पर वो खरा नहीं उतर रहा है, वो कारण।
खुद मुख्य खुद मुख्यमंत्री कह रहे हैं 130, 132, 140 तक मुख्यमंत्री बता चुके हैं।
हम्म।
आप मुख्यमंत्री के असेसमेंट से भी 10 कदम <laughs> 10 आगे जा रहे हैं, 20 आगे जा रहे हैं।
अभिज्ञान, आप कैसे देखते हैं Madhya Pradesh को?
मैं दो पॉइंट्स यहां पर बहुत क्लियरली रखना चाहूंगा कि जो एक <coughs> एक्सक्यूज मी शुरुआत से परसेप्शन बिल्डिंग थी कि Shivraj sideline, Shivraj sideline, Shivraj sideline हर जगह, और फैक्शंस में बटी हुई BJP यहाँ पर अभी तक के जो आंकड़े एग्जिट पोल्स के आए, and as you rightly said at the start, there is no reason to ever believe a pollster worldwide, India is no exception. तो जो संकेत आए उससे एक तो बिल्कुल स्पष्ट है कि इतने साइडलाइन नहीं है जितने कि शुरुआती चर्चाओं में शिवराज सिंह चौहान को बना दिया गया था, और ये भी चुनाव मोदी ही जितवाने वाले, वो तो हर चुनाव मोदी ही जिताते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर जीतते हैं तो मोदी की वजह से, हारते भी हैं उन्हीं की वजह से। So that's point number one. So not that sideline sideline है जैसा कि बताया जा रहा था। दूसरी बात जो आ, <clears throat> मैं विजय और दिबांग और इन सब लोगों को सुन रहा था, एक इंटरेस्टिंग फैक्टर जो सुनकर इनको लग रहा है कि अभी भी लाडली योजना, महिलाओं का वोट, ये अभी भी अगर आप पिछले चुनाव को देखें, पिछले चुनाव में तो मैंने यात्रा भी की थी वहां पर, इस बार नहीं जा पाया हूं, तो अभी भी ये बड़ा सेंट्रल फिगर वहां पर प्ले करते हैं।
हम्म।
हालांकि आ, सरकार Congress की आई, बाद में BJP ने टेक ओवर किया और अपनी तरह से अपनी योजनाओं को अनाउंस किया, उसको प्रोनाउंस किया, उसको लोगों तक पहुंचाया, लेकिन अभी भी एक बड़े हिस्से में वोट डालते वक्त उनका इंपैक्ट है। हिंदुस्तान की राजनीति में कहीं ऐसी कोई गारंटी नहीं होती, कई बार क्लिक जरूर करती है बहुत जबरदस्त तरीके से योजनाएं, लेकिन कोई गारंटी नहीं होती कि सिर्फ योजनाओं से आप वोट पाते हैं। लेकिन इस Madhya Pradesh के इलेक्शन में दो बातें इन एग्जिट पोल से क्लियर है, इतना साइडलाइन शिवराज सिंह चौहान नहीं थे।
एज किसको है, सरकार किसकी बन रही है अभिज्ञान?
और मेरे अपने जो मैंने कहा कि थोड़ा वक्त का गैप हो गया है तो वो मेरा डिसएडवांटेज है, लेकिन उस समय की चर्चाओं से देखूं तो अभी भी मेरे लिए एज Congress का है।
और मैं यहां पर अपना टेक भी दे दूं, और यहां पर दिबांग जैसे Chhattisgarh को लेकर ABP NEWS और C Voter के सर्वे से इत्तेफाक रख रहे थे, तो जो हमारा exit poll है 100 BJP 125 Congress, मैं इसी के साथ जाऊंगा। और इसका कारण दो तीन है। पहला कारण हमें 2018 में भी झांक कर देखना पड़ेगा। तो 2018 में जब BJP 111 पर रह गई थी या 109 पर, और 114 पर आई थी Congress, तो चुराया हुआ मैंडेट, चुराया हुआ जनादेश लेकर वो बाद में डेढ़ साल बाद सरकार बनाने में कामयाब हुए। तो इस बार वो 109-10 से 160 कैसे पहुंचेंगे, ये थोड़ा मेरी समझ से परे है। और नो कॉन्फिडेंस जब मुख्यमंत्री में ही दिखा दिया जाए, उनके चेहरे को प्रोजेक्ट ना किया जाए, तो क्या ये सीधे सीधे Congress को एडवांटेज दे रहा था? लेकिन एक कैविएट है, जो महिला फैक्टर की बात हो रही थी अभी, महिला फैक्टर क्या इस कदर काम कर गया और कहीं ना कहीं क्या शिवराज सिंह चौहान का चेहरा प्रोजेक्ट ना करना उनके लिए एक सिंपैथी दे गया? एक सौ छियासठ रैलियां की शिवराज सिंह चौहान ने और जाकर सीधे लोगों से संवाद किया, क्या मुझे मुख्यमंत्री देखना चाहते हो या नहीं, मैं चुनाव लड़ूं या नहीं, मैं तुम्हारा मामा हूं, मैं तुम्हारा भाई हूं। तो क्या एक सिंपैथी की पोलराइजेशन उनके फेवर में हुई जिसे हम नहीं पकड़ पा रहे हैं? वैसा होता है, उसका आकलन मैं अभी संज्ञान में नहीं ले रहा हूं, लेकिन 120, 22, 125 Congress, 100 BJP. अब Rajasthan, राजनीति का ऊंट वहां भी हिचकोले खा रहा है, और यहां पर exit poll भी एक मत नहीं होते दिखे। ABP News C Voter ने 200 में से, हालांकि 199 में चुनाव हुआ, एक उम्मीदवार की मौत हो गई थी, BJP 104, Congress 81, यानी कि BJP की सरकार। टाइम्स now ETG 118 BJP, 64 Congress. TV nine Polstrat 102 BJP, 92 Congress. Republic 123 BJP, 70 Congress. India Today Axis My India 85 BJP, 99 Congress. News 24 Chanakya Today's Chanakya 89 BJP, 101 Congress. Poll of polls में 94 BJP, 93 Congress. अब ये किधर जाता दिख रहा है, ये ऊंट किस करवट बैठ रहा है? विजय,
ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड इलेक्शन हो गया और इसमें जो ये फिगर्स आ रहे हैं ना, उसकी एक बड़ी वजह वहाँ पर बागी उम्मीदवारों का है। बागी ने बहुत वहाँ पर पूरे इलेक्शन को हिला दिया, हाँ, बहुत पेचीदा बना दिया।
खेल को पेचीदा बना दिया।
और वो दोनों पार्टी में, खासतौर से मैं देख रहा था कि 19 सीटें हैं जहां भारतीय जनता पार्टी के बागी जो हैं वो नतीजों पर असर डाल सकते हैं और Congress के 16 बागी उम्मीदवार हैं जो असर डाल सकते हैं।
हम्म
तो उनसे ये जो है बड़ा पेचीदा हो रहा है। और दूसरा जो छोटी पार्टी है, खासतौर से मेवाड़ में बीएपी और बीटीपी है, आदिवासियों की पार्टी है, वो आ, किस तरह से मदद करती है Congress की या भारतीय जनता पार्टी की, ज़्यादा पहले ये देखने की बात है।
किसकी करती है पहले तो ये देखने वाली बात है।
तो उस वजह से ये इलेक्शन आ, हो रहा है। लेकिन अशोक जी ने इस इलेक्शन को मतलब कहना चाहिए हारने से यदि वो बना लेते हैं, नहीं भी बनाते तब भी उन्होंने पूरी बाजी को पलटा है।
नहीं, Congress जब हारती है बुरी तरह से हारती है, पर यह बुरी वाली हार नहीं है जो।
ये बुरी वाली हार नहीं है। और जो अशोक गहलोत के खिलाफ एंटी इनकम
और आपका आंकड़ा भी जो आप कह रहे हैं कि 120-25 तक BJP जा सकती है, यानी कि 75-80 पर Congress,
जी 80 पर वो Congress हो सकती है, 75 पर हो सकती है Congress कम से कम। तो अशोक जी ने, और हमने पहले भी चर्चा की थी कि मैं इस इलेक्शन को अशोक गहलोत की जीत और अशोक गहलोत की हार के तौर पर देखता हूँ, और कोई बहुत बड़ा इशू उसमें नहीं रहा।
आपने 95 तक भी रेंज दे दी, 95 में तो खेल हो सकता है।
हो सकता है, तो वो खेल तो दोनों तरफ भी हो सकता है। और मैं एक चीज़ और जोड़ दूं, आपने Madhya Pradesh Chhattisgarh की बात की, ये जो नतीजों पर हम चर्चा कर रहे हैं ना, ये सिर्फ नतीजों पर चर्चा कीजिए, सरकार बनाने की चर्चा पर कभी चर्चा बाद में करें।
वो तो अभी अभी पूरा लंबा लंबा वक्त है, दो हफ्ते चलने वाली है जो मेरा अंदाजा है।
तो वो कौन सरकार बना रहा है जी।
Debang, too close to call ही है।
देखिए, टू क्लोज टू कॉल है, लेकिन आ, कुछ बातें जो ये है कि जिस तरीके से ये समझा जा रहा था कि गुजर बहुत ज़्यादा छिटक जाएंगे Congress से, ऐसा लग रहा है कि नहीं हुआ है।
हम्म
दूसरा जो महत्वपूर्ण बात है कि दलित एक तरीके से पूरा का पूरा गया, तो गुजर और जाट दोनों जो पूरी तरह से छिटक जाएंगे, जो रिपोर्टर्स बता रहे हैं ग्राउंड से, वो बता रहे हैं कि ऐसा हुआ नहीं है।
हम्म
और तो एक तरीके से ये फिर सारी चीज़ को बहुत करीब ले आता है।
हम्म
और BJP ने जो गलती Chhattisgarh में की, जो गलती उन्होंने एक तरीके से Madhya Pradesh में की, वही गलती यहाँ पर की। हम टेलीविज़न के लोग हैं, तस्वीरें देखते हैं, वो तस्वीर भी हमने देखी कि वसुंधरा राजे फूल लिए खड़ी हुई हैं और प्रधानमंत्री बगल से निकल जाते हैं। और चुनाव के आखिर में हमने वो तस्वीर देखी कि एक वो जो बड़ी माला है वो जब पहनाई जा रही थी तो उसमें प्रधानमंत्री के साथ वसुंधरा राजे भी उस माला के अंदर थी। तो एक तरीके से आपने अपने गियर बदले चुनाव के दौरान, तो वो एक ये दिखाई दे रहा है कि एक ही बात समझने वाली है कि क्या वजह है कि BJP के केंद्र के नेता राज्य दर राज्य स्थिति को सही ढंग से पढ़ने में नाकाम रहे, या कुछ और बात रही, या कुछ और खेल रहा जो हमें समझ में नहीं आ रहा।
तो यहाँ पर आप हमारे पोल के हिसाब से चलेंगे, 104 BJP, इक्यासी Congress, बमुश्किल बहुमत मिलेगा।
मैं तो बिल्कुल हर हर राज्य में बिल्कुल पोल के साथ चलूंगा। और, और एक बात बता दे रहा हूं कि अगर खेल होना होगा, जो आप कह रहे हैं कि आखिर में खेल होगा, तो उसमें अशोक गहलोत जितना अच्छा खेलेंगे वो BJP नहीं खेल पाएगी।
हाँ,
इसकी मैं इसलिए भी वजह बता रहा हूं कि देखिए BJP ने तमाम कोशिशें कर ली, सचिन पायलट से मिलके भी कोशिशें कर ली, पर उसको हिला नहीं पाए।
हाँ, पर 104 में वो खेल नहीं होगा।
आखिर में अगर 104 में नहीं होगा, पर अगर थोड़ा सा अगर थोड़ा सा भी खेल की गुंजाइश होगी तो वहां अशोक गहलोत जबरदस्त खेलेंगे उनके मुकाबले।
अगर ट्रिपल डिजिट,
और हम देख चुके हैं पूरा साल, करीब साल से ज्यादा, डेढ़ साल, डेढ़ दो साल हम ये देखते
डेढ़ साल।
स्मिता, थोड़ा सा हम आपके डेली ट्रैकर्स का ज्ञान भी चुराना चाहेंगे।
रहे।
ये टू क्लोज टू कॉल है, कुछ ऐसी संभावना या परिस्थिति भी आ सकती है कि BJP और Congress दोनों ही 100 का आंकड़ा ना छू पाए, क्या ये भी एक बड़ी पॉसिबिलिटी है?
ये विजय जी का आ, खेल था कि मुझे एक डेली ट्रैकर बना रहे हैं। नहीं, that is not the case. Before we go to Rajasthan, एक पॉइंट मैं Madhya Pradesh के बारे में कहना चाहती थी, जो you know what we didn't touch when we were discussing Madhya Pradesh is जो uh, जनजातीय इलाका है, जो uh, विंध्या रीजन का जो uh, जनजातीय इलाका है, वो किस तरफ वोट करेंगे, that will be very important because पिछली इलेक्शन में Congress did not do very well. I think सिर्फ छह या सात सीट जीते थे वो तीस सीट से। तो अगर वो जो ट्राइबल इलाके में Congress डज वेल तो Madhya Pradesh will be with Kamal Nath. Rajasthan की जब बात करते हैं तो it is the largest state in the country और uh, अशोक गहलोत जो है वो उन्होंने टाइट रोप एक्ट किया है वहां पर, कभी कुछ कभी कुछ, ऐसे ही तो नहीं जादूगर कहा जाता ना उन्हें।
हम्म
जिस तरह उन्होंने पांच साल निकाले हैं, ये सरकार अभी गिरी, कल गिरी, परसों गिरी, ऐसे करते करते पांच साल तो उन्होंने निकाल लिए। अब रही बात वसुंधरा वर्सेस अशोक गहलोत की, वो जो खींचातानी चल रही थी और फिर वसुंधरा नाराज हैं कि नहीं, चार साल तो BJP ने कुछ नहीं किया वहां पर, बस यही कोशिश की कि अगर सचिन पायलट आते हैं नहीं आते हैं, बहुत टाइम गवा दिया जिस तरह उन्होंने Chhattisgarh में किया। Madhya Pradesh में दे वर मोर प्रोएक्टिव, लेकिन Rajasthan में वो खेल नहीं खेल पाए। अब now the problem is that by the time they got Vasundhara to campaign and जो उनकी नाराजगी थी उसको किसी तरह वो मना पाए, रानी को मना पाए, उन्हें इलेक्शन कैंपेन में वो आ गई, तब तक I think लोगों ने अपना मन बना लिया था। गहलोत के खिलाफ सबसे ज्यादा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट is जो एग्जाम पेपर लीक, अगर वो uh, जो गुस्सा है, जो नाराजगी है विमेन्स सेफ्टी को लेकर, उसको लेकर जो नाराजगी है, और एम्प्लॉयमेंट, इन तीनों चीजों को अगर if that doesn't result in a negative vote, फिर अशोक गहलोत जो है वो बने रहेंगे। लेकिन it looks very very difficult. I think Rajasthan is one state जहां पर BJP थोड़ी कंफर्ट में है इन पांच सीट, पांच राज्यों में।
मेरा नहीं, मेरा सीधा सवाल ये था स्मिता, ट्रि, ट्रिपल डिजिट दोनों ही पार्टियां ना छू पाए, क्या ये संभावना ज्यादा बड़ी है या कोई, चाहे BJP हो Congress हो, सौ का आंकड़ा पार करते हुए एक पार्टी जरूर दिखेगी?
यहां पर लगता है कि BJP जो है वो थोड़ा मजबूत है। आ, मैं नंबर में तो नहीं जाऊंगी, पर लगता है कि क्लियर majority यहां पर हंग आ, तो कभी होता नहीं है, क्लियर मैंडेट आ जाता है।
एज ठीक है,
हाँ, चार पांच का आ, फर्क हो जाता है, लेकिन I don't think Rajasthan में हंग असेंबली, पता नहीं मुझे अगर हुआ भी है कभी, I think clear majority ही आया है हर बारी।
तो मतलब आप ABP news C voter की तरफ जा रही है 104। आपका आकलन अभय?
मैंने तो अपना आकलन दिया था और मेरा मानना है कि दोनों में से किसी भी पार्टी को शायद सौ ना मिल पाए और कोई भी आगे पीछे हो सकता है।
हम्म हम्म
मैंने Congress को थोड़ा आगे दिखाया, लेकिन भाजपा भी आगे हो सकती है।
हम्म
Rajasthan में मैं यहाँ भी कह चुका हूँ और मेरे ख्याल से तब मेरे साथियों ने मुझसे मेरी बात की तस्दीक की थी, Rajasthan में चुनाव बुरी तरीके से फंसा हुआ है और वो और मैं अभी भी इस बात पे कायम हूँ कि बहुत सबसे कड़ी टक्कर जो है वो Rajasthan के अंदर है, सबसे कड़ी टक्कर।
हम्म सबसे कड़ी टक्कर Rajasthan में है। अभिज्ञान?
एकदम सही अभिषेक अभय ने कहा। इनफैक्ट आज ही मुझे किसी का फोन आया जयपुर से जो बहुत अच्छा आकलन करते हैं और बरसों से मैं उनको जानता हूँ, गंभीर व्यक्ति हैं, और उनको पहला सवाल ही मैंने पूछा तो उन्होंने भी वही जवाब दिया कि ये वाकई अटका हुआ चुनाव है भारतीय जनता पार्टी और Congress दोनों के लिए। लास्ट प्ले किसके हाथ आता है और कौन कितना अच्छा खेलता है, इसे दिबांग सजेस्ट कर रहे हैं कि अशोक गहलोत BJP से कहीं बेहतर खेलेंगे। This we'll have to wait and see, but इसमें कोई डिबेट नहीं कि आपको Rajasthan से जुड़ा हुआ कोई एनालिस्ट ये कहेगा कि ये टाइट इलेक्शन नहीं है, ये वाकई वाटर टाइट इलेक्शन है Rajasthan का।
और यहां पर जो मेरा टेक है, मैं स्मिता की बात से भी कुछ चुराऊंगा और विजय त्रिवेदी ने एक दिन कार्यक्रम में जो बात कही थी, विजय त्रिवेदी ने कहा था ये Rajasthan या तो गहलोत की जीत होगी या गहलोत की हार, उनके चारों तरफ, उनके इर्द गिर्द ये ऐसा चुनाव चला। और जो दूसरी बात स्मिता ने कही, साढ़े चार साल जिस राज्य में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट में जूतम पैजार हो रही हो, नालायक निकम्मा जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा हो, और उसको उस मौके को लपका नहीं, थाली में सजा हुआ Rajasthan BJP के सामने था पर उन्होंने लपका नहीं, उनकी अपनी दिक्कतें लगातार चलती आ रही थी। टू क्लोज टू कॉल मानता हूं मैं इस चुनाव को, लेकिन इसमें थोड़ा सा डेमोग्राफिक्स पर भी हम ध्यान दें। तीन करोड़ बानवे लाख वोटर्स हैं, उनमें से तीन करोड़ दो लाख ग्रामीण इलाके के वोटर्स हैं, नवासी लाख शहरी हैं। ग्रामीण इलाकों में अगर जन कल्याणकारी नीतियां अशोक गहलोत की सात गारंटी चल गई तो Congress गेम में है। मेरा मानना यह है कि हो सकता है कि सौ का आंकड़ा दोनों ना छू पाए, लेकिन सिंगल लार्जेस्ट पार्टी BJP बनेगी, यह मेरा आकलन है। और अब बात कर लेते हैं तेलंगाना की, और तेलंगाना सरप्राइज स्टेट है। और सिर्फ 10-10 सेकंड के मैं यहां पर कमेंट चाहूंगा। चौसठ Congress, चवालीस बीआरएस। मैं पोल ऑफ पोल्स पर जा रहा हूं सीधा। दिबांग, तीन महीने पहले कोई ये कहता Congress जीत रही है तेलंगाना, तो कहते कि आ, कुछ लगा कर आए हो क्या,
चंडू खाने की है।
हाँ हाँ,
है ना। ये जबरदस्त एक उलटफेर के तौर पर ये exit poll है क्या जो इशारा कर रहे हैं नतीजों का?
देखिए, Congress मेरे ख्याल से लगातार वहाँ काम करती रही और उसको सही ढंग से किसी ने जाके पढ़ा पढ़ा नहीं, ग्राउंड पे जाकर भी लोगों ने नहीं पढ़ा।
यहां हमने पकड़ा नहीं। हाँ। हम्म
एक आध जो लोग गए थे उन्होंने पढ़ा और उन्होंने जो आके रिपोर्ट बताई वो यही बताई कि वहाँ पर आधी चल रही है।
हम्म
और उसकी सबसे सॉरी और उसकी बड़ी वजह यह है कि जो केसीआर ने जो दावे किए वो ज़रूरत जो काम हुआ उससे ज़्यादा रहे।
तो आप हाँ आप
जो जो बांटने की भी बात की उन्होंने, जो मदद देने की, उसमें भी जिस तरह से उन्होंने काम किया उसमें बहुत ज़्यादा पक्षपात हुआ।
हम्म
तो बहुत सारी वजहें रहीं, आपके पास समय कम है जी।
ठीक है, आज बहुत कम समय है, एक लाइन का सिर्फ। Congress जीत रही है तेलंगाना,
Congress जीत रही है तेलंगाना और BJP के बीआरएस के साथ जाने का एक इंप्रेशन जो है ना, उसका नुकसान बीआरएस को हुआ।
ये मोदी ओवैसी और केसीआर की यारी इन पर भारी पड़ी है। एक लाइन का जवाब
तेलंगाना इस चुनाव की असली कहानी, इन, इन राज्यों के चुनाव की तेलंगाना है। और तेलंगाना अगर Congress जीतती है तो उसका Congress के राजनीति पर और राष्ट्रीय राजनीति के ऊपर काफ़ी अलग तरह का असर पड़ेगा, जिसका आकलन अभी करना बाकी है।
अभिज्ञान, एक लाइन प्लीज।
बहुत जल्दी से, एक व्यक्ति है Congress के, अभी नहीं बोल सकता, वो लगातार मेरे साथ संपर्क में रहे, व्हाट्सएप करते रहे, मैं इंग्लैंड में जब था तब भी व्हाट्सएप करते रहे और ये बताते रहे कि किस किस तरह से Congress गेन कर रही है। तो इस वक्त जो आप मुझे दिखा रहे हैं उनकी बात पर अगर मैं नजर डालूं, हालांकि वो Congress वर्कर है तो पिंच ऑफ सॉल्ट, अगर उनकी बात पर मैं नजर डालूं तो this is not surprising.
तो ये ये आंकड़े सही साबित हो रहे हैं। स्मिता,
ये Congress की रिसर्जेंस स्टोरी है। जो हुआ है तेलंगाना में, this is only because of जो कर्नाटका में हुआ था। जो तेलंगाना की जो वोटिंग पब्लिक है वो कर्नाटका में जो Congress के साथ हुआ ना, तो they were taken in with that कि जो विनेबिलिटी फैक्टर है उन्हें करना चाहिए। जो Congress ने जो BJP को वहां पर हार दिलाई है, that is what they want it to do. तो जब Congress वहां पर उतरी तेलंगाना में, वहां पर I think DK Shiv Kumar का भी हाथ है, the way it was, the whole campaign was done.
हाँ, management DK Shivakumar कर रहे थे और सिद्धरमैया भी वहां प्रचार करने गए।
और BJP जो है।
दिमाग बिल्कुल totally run out of time. तो यहां पर तेलंगाना में Congress सीधे सीधे जीतती दिख रही है, इसमें किसी भी तरह का असमंजस नहीं दिखाई दे रहा है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये तो थी exit poll की बात, पत्रकारों का पोल भी आपने देखा, लेकिन असल नतीजे तीन तारीख को परसों आएंगे, तब तक का भी इंतजार कीजिए। नमस्कार।